देखिए अभी हम जो है क्यारियाँ बना रहे हैं और क्यारियाँ किस तरीके से होती है, वैसे बहुत सारे तरीके होते हैं अलग-अलग क्यारियाँ बनाने के, लेकिन ये जो हम बना रहे हैं कभी सबसे सस्ता और अच्छा क्यारियाँ जो है बना रहे हैं। जैसे कि ईंटें आपको दिख रही होगी, सो हमने क्या किया, ये ईंटें खड़ी पोजीशन में, मतलब थोड़ा सा डाउन पोजीशन पे रखा हुआ है और इस तरीके से ईंटें को, ईंटों को रखते हुए हम लोग लेके गए हैं जहाँ तक हमको क्यारी बनानी है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा। सो ये सबसे आसान होता है, खाली आपको ईंटें लगेगी और थोड़ा सा आपको मेहनत करना है और इस तरीके से आप इसे लगा सकते हैं, जैसे कि आपको दिख रहा होगा। सो हमने क्या किया, छोटा सा थोड़ा गड्ढा आपको करना है, लगभग लगभग एक इंच के आसपास, एक या दो इंच, और उसके बाद आपको थोड़ी सी पानी डाल लेनी है। पानी डालने के बाद आप इस तरीके से ईंटें को जमा दीजिए खड़ी पोजीशन पे, मतलब खड़ी से थोड़ा टेढ़ा होना चाहिए। और उसके बाद आप फिर इसको मिट्टी डाल दीजिए। मिट्टी डालने पर ये ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगा। फिर इतना जो जगह आपका बचेगा, जैसे कि ये दीवार है, जैसे कि सामने आपको दीवार दिख रहा होगा और दीवार से दो फीट छोड़ के हमने क्यारियाँ बना दी है। सो इसमें क्या है जी, जो भी चीज़ें आप लगाना चाहो वो आसानी से लगा सकोगे, चाहे आप पैदा पौधा लगाओ या फिर कोई फूलों वाली पेड़ लगाओ, जो भी आपको लगाना है वो आप लगा सकते हो। सो इसमें पानी डालने पे आसान होता है और दूसरी चीज़ ये दिखने में अच्छा लगता है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा। सो इधर देखिए आप, ये कॉर्नर में हम बनाएं तो कॉर्नर देखो कितने अच्छे से दिख रही है। सो इस तरीके से इसे आसानी से आप लगा सकते हैं, इसमें कोई खर्चा नहीं होता, किसी भी चीज़ की आपकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, खाली आपको ईंटें लेनी है और थोड़ा सा आपको मेहनत करना है। सो इस तरीके से आप बना सकते हो। तो ये अभी हम बना ही रहे हैं पूरा, अभी हमारा इधर यहाँ तक जो बन चुका है। मैं एक आपको एग्जांपल दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपको लगाना है। जैसे कि ये ईंटें हैं, तो ईंटें हम रख लेते हैं। ईंटें रखने के बाद जैसे ये पोजीशन है, जैसे कि ये पोजीशन आपको दिख रहा होगा, थोड़ा सा ये स्लो डाउन है, मतलब थोड़ा सा झुका हुआ है। तो इस तरीके से आपको लगानी, जैसे ये ईंटा है, ईंट है, सो इसको इस तरीके से आपको बैठाते जाना है, कुछ नहीं करना है। हल्का आप इसमें पानी डालिए, थोड़ा सा गहरा करके दो इंच आपको गहरा करना है और पानी डालना है। पानी डालने के बाद ईंटे को आप बैठाते जाइए। बैठाने के बाद ये मिट्टी जो है आपको इस तरीके से किनारे कॉर्नर पे, जो कॉर्नर छूटा हुआ है वहाँ पे आप डाल दीजिए। फिर ये आपका जो है एक सस्ता सा और एक अच्छा क्यारी आपका रेडी हो जाएगा। इस तरीके से आपको ईंट को बैठाते जाना है। ये दोनों तरीक दोनों तरफ का जो हिस्सा है वो चिपकना चाहिए, बस ये ध्यान रखिए आप। ये जो साइड का आपको दिख रहा होगा तो ये हिस्सा आपका चिपकना चाहिए ताकि ईंट जो है गिरे ना। और अगर आप इसमें मिट्टी डाल देते हो तो वैसे ही ये नहीं गिरेगा, गिरने का चांसेस नहीं होता।
लग जाने के बाद इसमें आप थोड़ा सा पेंट कर दीजिए या फिर जो भी कलर है या फिर चूना का जो पानी है वो आप डाल सकते हो। सो ये बहुत अच्छा दिखेगा। सो इसमें ज़्यादा खर्चा नहीं होता और एक अच्छे से आपकी क्यारियाँ बन जाएगी। अभी जो है फ़िलहाल हमारा भी क्यारियाँ अभी बन ही रही है और सोच रहे हैं कि इसमें कुछ अच्छी जो छोटे-छोटे पौधे होते हैं वो लगाएंगे। और वैसे काफ़ी सारे लगे हुए हैं जैसा कि आप देख रहे हो। सो इधर भी लगी हुई है, लेकिन ये खाली जगह था तो उसको बनाने की कोशिश कर रहे हैं। और ये भी सोच रहे हैं कि छोटा सा इसमें जो है घास वगैरह लगाएंगे ऐसा, लेकिन क्या है उसके लिए काफ़ी सारी मेहनत लगती है। सो देखते हैं मेहनत कितना रंग लाती है। और इसमें घास लगाने का भी प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको लगाना है। फिलहाल ये अभी क्यारी का काम हमारा चल रहा है। सो इस तरीके से आप अपने घरों पे आ, कहीं आपकी छोटी सी जगह हो, खाली हो, वेस्टेज हो, तो इस तरीके से आप इसे बना के थोड़ा सा इसमें पौधे वगैरह लगाने के लिए बना सकते हैं।